तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे तमाम भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती, LT GRADE शिक्षक भर्ती, साथ ही अट्ठावन हज़ार नई भर्ती को लेकर हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा है। तीनों जानकारियां आप सभी को दी जाएंगी, तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ सबसे पहले मिलती रहें। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर आगामी समय के अंदर शिक्षक भर्ती का सबसे बड़ा इंतजार किया जा रहा है, जिसको लेकर छात्रों की तरफ से धरना प्रदर्शन तो TWITTER पर भी देखने के लिए मिलते हैं। छात्रों की मांग है कि इस भर्ती का जो विज्ञापन है विधानसभा चुनाव से पहले जारी कर दिया जाए। छात्र तो ये भी चाहते हैं कि विधानसभा चुनाव से पहले इन छात्रों की यहाँ पर परीक्षा करा ली जाए। और इतना ही नहीं, छात्रों को यहाँ पर सरकार से ये भी उम्मीद थी कि अगर सरकार नई शिक्षक भर्ती का समय पर विज्ञापन जारी कर देती तो उनको चुनाव से पहले नियुक्तियां मिल जाती तो और भी बेनिफिट हो पाता, लेकिन फिलहाल ऐसा तो नहीं हो पाएगा। लेकिन नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के अंदर सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो है चुनाव का। अब चुनाव को लेकर जानकारी देखने के लिए मिल रही है कि चुनावी आचार संहिता की तारीखें घोषित होने वाली हैं। अगर ऐसा होता है तो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तारीख क्या होगी, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आचार संहिता से पहले, और भी ऐसे तमाम सवाल आप सभी के मन में होंगे। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद सारे सवाल क्लियर हो जाएंगे, तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें, साथ में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं, उत्तर प्रदेश में आगामी समय में होने वाले चुनाव को लेकर ऐसी जानकारी आप सभी को लगभग सभी न्यूज़ वेबसाइट के माध्यम से देखने के लिए मिल गई होगी कि 20 दिसंबर के बाद में कभी भी लग सकती है आचार संहिता। 1 नवंबर से मतदाता संक्षिप्त अगर बात करें, पुनरीक्षण 5 जनवरी 2022 को होगा। मतदाता सूची का जो अंतिम प्रकाशन किया जाएगा उसके लिए आपको विस्तृत आदेश देखने के लिए मिलेगा। अब इसको लेकर बहुत सारे छात्रों के मन में सवाल है कि अगर 20 दिसंबर के बाद में चुनावी आचार संहिता लग जाती है तो नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कब से जारी होगा, क्योंकि 28 तारीख को तो यूपीटीईटी का परिणाम जारी होगा और उसके बाद में यूपीटीईटी के बाद नई शिक्षक भर्ती के आवेदन शुरू हो सकते हैं। तो सबसे पहले आप सभी को बता दें कि आचार संहिता को लेकर अभी चुनाव आयोग की तरफ से कोई भी आधिकारिक तारीख की घोषणा नहीं की गई है, लेकिन ये उम्मीदें सभी न्यूज़ वेबसाइट के माध्यम से लगाई जा रही हैं कि 20 दिसंबर के बाद में कभी भी आचार संहिता लग सकती है। अब बाद का मतलब 25 दिसंबर भी हो सकता है या फिर 1 जनवरी भी, लेकिन हमारा जो मुद्दा है वो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए है, क्योंकि इससे पहले विज्ञापन जो है जारी होना चाहिए, तभी भर्ती आप सभी की शुरू हो पाएगी। क्योंकि अगर एक बार विज्ञापन आचार संहिता से पहले जारी हो गया फिर भर्ती प्रक्रिया लगातार चलती रहेगी, उसमें कोई भी आपको रुकावट देखने के लिए नहीं मिलेगी। अब सवाल यह है कि नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कब तक जारी होगा। तो जैसा कि आप जानते हैं कि सरकार की ओर से कमेटी का गठन किया गया है जिसकी रिपोर्ट आज तक जारी नहीं हुई है।
कब जारी होगी इसके बारे में अभी कोई आधिकारिक जानकारियां नहीं मिली है। कई अधिकारियों से जानकारी लेने का प्रयास भी किया जा रहा है, लेकिन ऐसे में उम्मीदें ज़्यादा है कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन होगा वो 20 दिसंबर के आसपास अवश्य जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि सरकार राजनीतिक फायदे के लिए नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन अवश्य जारी करेगी। पदों की संख्या कितनी भी हो, इस बात को लेकर आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। रही बात चुनावी आचार संहिता को लेकर, वो 20 तारीख को लागू होती है, तो आपका विज्ञापन 15 तारीख को भी जारी कर दिया जाएगा। सवाल आप सभी के मन में आ सकता है कि यूपीटीईटी का परिणाम तो 28 तारीख को जारी होगा, तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर भी आप सभी को पता होना चाहिए था कि जो यूपीटीईटी के जो परिणाम जारी हुआ था उससे सात दिन पहले ही आवेदन शुरू कर दिए गए थे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर। जिनका यूपीटीईटी का परिणाम आया था उन्होंने बाद में आवेदन कर दिया था। तो इस बात को लेकर ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अभी ना तो चुनाव आयोग की तरफ से आधिकारिक तारीखें घोषित हुई हैं कि इस तारीख से आचार संहिता लग जाएगी, और ना ही अभी इसके बारे में कोई जानकारी दी गई है चुनाव आचार संहिता के बारे में आधिकारिक तौर पर। लेकिन नई शिक्षक भर्ती का आना ना आना सरकार के ऊपर डिपेंड करेगा। उम्मीदें ज़्यादा हैं कि सरकार बिना नई शिक्षक भर्ती के लिए चुनाव के अंदर उतरना नहीं चाहेगी, क्योंकि शिक्षक भर्तियों को लेकर पहले से ही बहुत सारे विवाद लगे हुए हैं। सरकार ने घोषणा भी की है, तो ऐसे में उम्मीदें ज़्यादा हैं कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन होगा वो आचार संहिता से पहले आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। विज्ञापन सरकार की ओर से शासन आदेश पंद्रह दिन पहले भी जारी किए जा सकते हैं और उसके अंदर बता दिया जाएगा पीएनबी को कि वो आवेदन यहाँ पे 30 दिसंबर से ले सकते हैं। तो इस बात को लेकर आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अगर 15 दिसंबर के आसपास ही विज्ञापन जारी कर दिया जाता है और आवेदन आपके 30 दिसंबर से लिए जाते हैं, तब भी आपकी चुनावी आचार संहिता के अंदर भर्ती प्रक्रिया के अंदर कोई रुकावट आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। लेकिन अब यहाँ से देखना दिलचस्प होगा कि कमेटी के माध्यम से कब तक अपनी अंतिम रिपोर्ट सौंपी जाती है, क्योंकि चुनावी आचार संहिता लगना तो तय है, चाहे वो 20 दिसंबर के बाद लगे या फिर 1 जनवरी के बाद, लेकिन उससे पहले नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आने की प्रबल संभावना है। मैंने अपने कई वीडियोज़ के माध्यम से आपको कहा है कि आप लोग अपनी प्रिपरेशन अवश्य करते रहें। जो भी भर्तियां आने वाली हैं वो चुनावी आचार संहिता से पहले विज्ञापन अवश्य जारी होंगे। आप सभी अपनी प्रिपरेशन करते रहिए। और अगर सरकार ने ये सोच करके बैठे हुए कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बिना हम चुनाव के अंदर जाएंगे, तो इसका एक बड़ा खामियाजा सरकार को भुगतना पड़ सकता है। इसको लेकर निकट भविष्य में जानकारी आप सभी को मिली जाएगी, थोड़ा सा पेशेंस अवश्य रखें। तो फिलहाल नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर जो छात्र पूछ रहे थे कि सर आचार संहिता लगने वाली है, क्या भर्ती का विज्ञापन अब जारी नहीं होगा, तो उम्मीदें अवश्य है कि भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। बाकी जो भी ऑथेंटिक अपडेट आप सभी को दी जाएंगी, पहले कमेटी की रिपोर्ट आना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वहीं दूसरी तरफ बात करें अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है नई LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर। नई LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर कार्रवाई शुरू हो चुकी है। ऐसे छात्रों के लिए खुशखबरी जिन्होंने बीएड किए हुए हैं और काफ़ी लंबे समय से LT GRADE शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। इसका जो विज्ञापन है वो आपको चुनावी आचार संहिता से एक महीने पहले ही देखने के लिए मिल सकता है।
जानकारी देखने के लिए मिल रही है कि इस भर्ती का जो विज्ञापन होगा वो नवंबर के अंदर जारी कर दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की तरफ से नई LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर कार्य शुरू कर दिया गया है। इसको लेकर जो कहीं ना कहीं प्रस्ताव है जल्द शासन के सामने भी रखा जाएगा और वहां से जैसे ही सारी की सारी अनुमति मिलती है तो यूपीपीएससी के माध्यम से आगामी 15 से 20 दिनों के बाद में नई शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी हो जाएगा। तो जानकारी मिल रही है कि इसके आधार पर अगर देखें तो 15 नवंबर के बाद में नई LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर छात्रों को खुशखबरी मिल सकती है, क्योंकि बहुत सारे छात्रों के मन में सवाल था कि आचार संहिता लगने वाली है, अभी तक LT GRADE शिक्षक भर्ती का भी विज्ञापन जारी नहीं हुआ है। तो जो जानकारी आयोग के अंदर से देखने के लिए मिल रही है उसके आधार पर समझें तो LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर भी जल्द नवंबर के महीने के अंदर छात्रों को खुशखबरी मिल सकती है। इसके अलावा छात्रों की तरफ से जल्द LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर आयोग के सामने धरना प्रदर्शन दिया जाएगा, जिसमें मांग की जाएगी कि वो LT GRADE को लेकर अपना स्पष्टीकरण दें कि भर्ती आ रही है या नहीं आ रही है। अगर भर्ती आई तो वो अपनी प्रिपरेशन करें और अगर भर्ती नहीं आ रही तो उसको लाने के लिए प्रयास शुरू कर दें, क्योंकि यहाँ से उनको दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। इसी को लेकर आगामी एक दो हफ्ते के अंदर आपको जल्द एक बड़ा धरना प्रदर्शन भी देखने के लिए मिलेगा। तो ऐसे में LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर जानकारी मिल रही है, जल्दी शासन की तरफ से जैसी हरी झंडी मिलती है इस भर्ती को लेकर भी शुरुआत कर दी जाएगी लोक सेवा आयोग की तरफ से। तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन को शुरू कर दें, ज़्यादा इंतजार आपको नहीं करना होगा। वहीं दूसरी तरफ बात करें उत्तर प्रदेश के अंदर अट्ठावन हजार भर्ती को लेकर हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा है। आप में से कितने छात्रों ने अट्ठावन हजार भर्ती के अंदर आवेदन किया था, कमेंट करके अवश्य बताएं। क्या आप में से किसी अभ्यर्थी का चयन भी हुआ था, इसके बारे में भी जानकारी अवश्य दें। उत्तर प्रदेश के अंदर हाल ही में विज्ञापन जारी हुआ था पंचायत सहायक भर्ती के अंदर, जिसमें लगभग अट्ठावन हजार एक सौ नवासी पदों पर भर्ती शुरू की गई थी, जिसको लेकर मामला न्यायालय में चला गया था। न्यायालय में जाकर कहीं ना कहीं आरक्षण को लेकर विवाद हुआ। यहाँ पे हाईकोर्ट की तरफ से इस भर्ती पर रोक लगा दी गई थी, सभी नियुक्तियों को लेकर यहाँ पे मना कर दिया गया था। अब ऐसे में कहीं ना कहीं मामले की सुनवाई जो होनी थी वो 13 अक्टूबर 2021 को थी, जहां पे कहीं ना कहीं अगर बात करें आर्टिकल 14 की उल्लंघन देखने के लिए मिला था, जिसको लेकर हाईकोर्ट की तरफ से नियुक्ति प्रक्रिया को रोकते हुए उनका कहना था कि जब तक अंतिम फैसला नहीं आ जाता तब तक किसी को नियुक्तियां नहीं दी जाएंगी। अब ऐसे में 13 अक्टूबर को मामले की सुनवाई की जानी थी, लेकिन नहीं हो पाई। अब ऐसे में अगर बात करें इस मामले को लेकर जो अगली तारीख आपको देखने के लिए मिलेगी वो होगी 18 अक्टूबर 2021 और 18 अक्टूबर के बाद ही यहाँ से कोई फैसला देखने के लिए मिल सकता है। लगभग अट्ठावन हज़ार कंप्यूटर सहायकों को लेकर जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।